भारतीय लेखा परीक्षक और लेखा विभाग की खेल गतिविधियों को प्रोत्साहित करने की एक लंबी परंपरा है। तदनुसार भारत के नियंत्रक और महालेखा परीक्षक का कार्यालय जोनल और राष्ट्रीय स्तर विभिन्न खेलों में वार्षिक टूर्नामेंट आयोजित करता है। राष्ट्रीय स्तर के खिलाड़ियों सहित सभी राज्यों के प्रतिभाशाली खिलाड़ियों वाली टीमें इस तरह के टूर्नामेंट में प्रदर्शन करती है। अतः इन टूर्नामेंटों की गुणवत्ता और मानक काफी उच्च है।
आर तिरुपति वेंकट स्वामी महालेखाकार nagpur के संरक्षण में कार्यालय महालेखाकार nagpur के मनोरंजन क्लब को इंटर जोनल फुटबॉल टूर्नामेंट के आयोजन की जिम्मेदारी सौंपी गई है। यह तीन दिवसीय इंटर जोनल फुटबॉल टूर्नामेंट दिनांक उन्नीस अप्रैल दो हज़ार बाईस से दक्षिण पूर्व मध्य रेलवे मोतीबाग स्टेडियम nagpur में शुरू होगा और दिनांक इक्कीस अप्रैल दो हज़ार बाईस को समाप्त होगा। मैचों के आयोजन का अन्य स्थान N D F A का डॉक्टर बाबा साहेब अम्बेडकर स्टेडियम सहयोग नगर nagpur होगा। मनिंदर उप्पल मंडल के रेल प्रबंधक दक्षिण पूर्व मध्य रेलवे nagpur दिनांक उन्नीस अप्रैल दो हज़ार बाईस को सुबह नौ बजे टूर्नामेंट का उद्घाटन करेंगे और पुरस्कार राधाकृष्णन बी नगर आयुक्त nagpur नगर निगम nagpur द्वारा दिनांक इक्कीस अप्रैल दो हज़ार बाईस को सुबह नौ बजे रित किए जाएंगे और प्रवीर कुमार महालेखाकार महाराष्ट्र nagpur उद्घाटन और समापन दोनों ही अवसर पर सम्मानीय अतिथि और विशिष्ट अतिथि होंगे। सरम सॉकर के मैटर प्रोफेसर विजय स्टीफन बरसे पुरस्कार वितरण समारोह के सम्मानीय अतिथि होंगे। नीचे दर्शाए गए सभी चार जोनों के विजेता और उपविजेता टीम जिन्होंने इंटर जोनल टूर्नामेंट के लिए क्वालिफाई किया है, इन तीन दिनों के दौरान शीर्ष सम्मान के लिए प्रतिस्पर्धा करेंगे। पश्चिम क्षेत्र विजेता एजी महाराष्ट्र, उप विजेता एजी राजस्थान, पूर्वी क्षेत्र विजेता एजी पश्चिम बंगाल, उप विजेता एजी मेघालय, उत्तर क्षेत्र विजेता एजी जम्मू और कश्मीर, उप विजेता दिल्ली ऑडिट, दक्षिण क्षेत्र विजेता एजी केरल, उप विजेता एजी तमिलनाडु, एजी केरल गत विजेता हैं, जबकि एजी पश्चिम बंगाल उप विजेता, एजी मेघालय उत्तर क्षेत्र विजेता, एजी जम्मू और कश्मीर उप विजेता, दिल्ली ऑडिट दक्षिण क्षेत्र विजेता, एजी केरल उप विजेता, एजी तमिलनाडु, एजी केरल गत विजेता है, जबकि एजी पश्चिम बंगाल उप विजेता है। सभी मैच नब्बे मिनट की अवधि के होंगे और नॉकआउट के आधार पर खेले जाएंगे। क्वार्टर फाइनल के चारों मैच दिनांक उन्नीस अप्रैल दो हज़ार बाईस को खेले जाएंगे। सेमीफाइनल दिनांक बीस अप्रैल दो हज़ार बाईस को खेले जाएंगे, जबकि फाइनल दिनांक इक्कीस अप्रैल दो हज़ार बाईस को खेला जाएगा।
हे दरवर्षी नॅशनल लेवल आणि झोनल लेवलचे टूर्नामेंट ऑर्गनाईज करत असतात. तर यावर्षी फुटबॉलची जी टूर्नामेंट होती आहे इंटर झोनल म्हणजेच नॅशनल लेवल, ती A G audit two Nagpur office conduct करत आहे. आणि याच्यामध्ये आठ झोनच्या प्रत्येकी दोन टीम म्हणजे टोटल आठ टीम समाविष्ट होत आहेत. त्याच्यामध्ये एक टीम आहे ती ए जी महाराष्ट्र, म्हणजे ती होम टीम आहे आणि सेवन टीम्स म्हणजे सात टीम आहेत त्या बाहेरून पार्टिसिपेट करत आहेत. आणि ही टूर्नामेंट तीन दिवस चालणार आहे, एकोणीस एप्रिलपासून एकवीस एप्रिलपर्यंत. एकोणीस एप्रिलला ओपनिंग सेरेमनी होत आहे, याचा सुरुवात करत आहोत आम्ही आणि एकवीस एप्रिलला याची क्लोजिंग सेरेमनी म्हणजेच प्राईज डिस्ट्रीब्युशन, पारितोषिक वितरण समारंभ होणार आहे. आणि मनिंदर उप्पल सर जे डिव्हिजनल रेल्वे मॅनेजर आहेत नागपूरमध्ये, साऊथ ईस्ट सेंट्रल रेल्वेचे, ते याच्यामध्ये चीफ गेस्ट राहतील ओपनिंग सेरेमनीसाठी.
कैमरा पर्सन सुभाष के साथ Abhishek Pansi, B C N news Nagpur.